Hair growth tips इस पे तो वीडियो मैं पहले भी बना चुकी हूँ, लेकिन आज की जो टिप्स होने वाली है वो कुछ हटके होने वाली है। मैं आज आप लोगों को बताऊंगी कि अगर आपको प्रेजेंटली ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है या डैंड्रफ का इशू है या Hair Growth इशू है या फिर हेयर ब्रेकेज का इशू है, तो किस तरह से आपको अपनी जो भी होम रेमेडीज़ हैं उनको ट्वीक करना चाहिए, हेयर केयर प्रैक्टिसेस को कैसे ट्वीक करना चाहिए जिससे कि आपके जो भी प्रॉब्लम है वो कम हो, कंट्रोल में आए, सप्रेस हो और जो Hair Growth है वो बढ़े, प्रॉब्लम कम हो, Hair Growth ज़्यादा हो, वो मैं आपको बताऊंगी आज की वीडियो में। So keep watching. Hi guys, welcome back to my channel Self Care Secrets. I really hope आप सभी लोग बहुत अच्छे से रह रहे होंगे। अगर आप इस चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो आप सभी का भी बहुत सारा वेलकम, और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लिया तो बेल आइकॉन पर जरूर क्लिक कीजिए। Tip number 1 is head massage. अब आपको लगेगा हम्म ये तो इसने पहले भी बोला हुआ है, लेकिन मैंने पहले बोला है oil massage and right now I am talking about head massage. इन दोनों में डिफरेंस कैसे है? अगर आप हेड मसाज करते हो तो वो बिना ऑयलिंग के भी की जा सकती है। अगर ऑयल मसाज की मैं बात करती हूँ तो उसमें ऑयल तो चाहिए ही चाहिए। इवन दो ऑयल्स जो होते हैं हमारे बालों के लिए बहुत अच्छे हैं, एक होता है ना कि बेस है हमारा, बचपन से हमें धक्के मार मार के या फिर फ्लाइंग चप्पल मार मार के यही बताया जाता है कि हाँ तू ऑयल लगा, तेरे लिए आगे अच्छा होगा, एंड इट इज़ ट्रू। अगर आप बचपन से ऑयलिंग करते हो तो आपको डेफिनेटली आपके लॉन्गर रन में हेयर फॉल या ब्रेकेज ये सारी प्रॉब्लम्स नहीं आती। बट अगर आप बड़े हो चुके हो ऑलरेडी और आपको ऑयलिंग नहीं समझ आती कि कैसे करूं, क्यों करूं, और या फिर ऑयलिंग सूट नहीं कर रही, कुछ भी ऐसा है, तो आप ऑयलिंग अगर नहीं कर पा रहे हो तो उस केस में आप सिर्फ और सिर्फ हेड मसाज भी कर सकते हो। और मेनली आप फोकस कर सकते हो अपने प्रेशर पॉइंट्स में। प्रेशर पॉइंट्स आयुर्वेद के हिसाब से कुछ होते हैं हमारे स्कैल्प में जो कि हमारी जो भी Hair Growth होती है उसको और भी बेटर तरीके से एनहांस करते हैं, एंड इट एक्चुअली वर्क्स। मैंने इसके बारे में पढ़ा था लास्ट ईयर, और मैं जब भी मेरा एक्सेस हेयर फॉल होता है ना, नॉर्मल हेयर फॉल जो स्टैंडर्ड सभी का होता है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि एक भी बाल नहीं गिरा। ऐसे मैंने कोम घुमाई, किसी एड में आई मैं, देखो जीरो हेयर फॉल। तो I would say zero hair fall is nothing but a myth, क्योंकि हमारा एक रिवाइवल का प्रोसेस होता है जिसमें पुराने बाल गिरते हैं और नए आते हैं। तो जब पुराने गिरेंगे तभी तो हेयर फॉलिकल्स को मौका मिलेगा नए बाल उगाने का। सो ये तो एक स्टैंडर्ड प्रोसेस चलता ही है, बट किसी के ऊपर नीचे होते हैं as per the season also. So जो मानसून सीजन है ज़्यादातर लोगों के लिए एक बैड फेस होता है हेयर का, क्योंकि उस टाइम पे ह्यूमिडिटी जो होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और अगर आप एक ऐसी कंट्री में रहते हो जहाँ पे ह्यूमिडिटी 5 से 6 महीने रहती रहती है, तो उस केस में भी आपका हेयर फॉल उसी हिसाब से बढ़ जाता है। सो, अब बात करते हैं अबाउट हेड मसाज। सबसे पहला पॉइंट जो होता है वो आपके फॉरहेड में ही होता है, वो एक तरह से आपकी बॉडी से स्ट्रेस को भी रिलीज करता है। सो, जो लोग सिस्टम में ज़्यादा बैठते हैं या स्पेक्स लगाते हैं, चश्मा लगाते हैं, और या फिर जो लोग फ़ोन पे चिपके रहते हैं, और या फिर जो लोग स्ट्रेस लेते हैं किसी भी चीज़ का, कुछ ज़्यादा सोचते रहते हैं, तो उस केस में आप ये वाली एक्सरसाइज है फॉलो कर सकते हो। ऑयल और विदाउट ऑयल ये आपकी चॉइस है, ठीक है। पहले वाले जो पॉइंट है वो तो ये वाला है, सेंटर पॉइंट, यहाँ पे आप मसाज कर सकते हो, इससे आपका बहुत अच्छा स्ट्रेस जो होता है वो रिलीज होता है। फिर आपका ये वाले साइड्स में होता है, यहाँ पे आप मसाज करते हो तो उस केस में भी जो चश्मा पहनते हैं और स्क्रीन टाइम ज़्यादा है उन लोगों के लिए बहुत हेल्दी है।
और तीसरा वाला जो पॉइंट है हमारा, ये वाला ये वाला जो पॉइंट होता है ना, यहाँ पे क्या होता है, आप अपनी जो भी हेयर फॉलिकल्स हैं उनको एक्टिवेट कर सकते हो। तो आपको मसाज जो है अपने फिंगर टिप्स से करनी है, बहुत ईजी है। और अगर आपको फिंगर टिप्स नहीं यूज़ करनी तो आपका जो पाम है आप उसको भी यूज़ कर सकते हो। जिन लोगों के नेल्स हैं उन लोगों के लिए ये वाली ट्रिक बहुत अच्छे से काम करेगी, क्योंकि नेल्स से कभी भी आप ऐसे स्क्रैच करोगे तो वो हेयर फॉलिकल्स के लिए बहुत अच्छा नहीं होता। तो अगर आप अपने पाम से करते हो इस तरह से, हथेली से, तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो आपको प्रेस करना है, प्रेशर देना है। एंड then चार उंगली छोड़ के ये वाला जो पॉइंट होता है, ये वाला जो पॉइंट होता है, ये मेन पॉइंट होता है जहाँ से बॉल्डनेस स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे ग्रेविटेशनल पुल की वजह से ब्लड का सप्लाई अच्छे से नहीं हो पाता, और ब्लड अच्छे से सप्लाई नहीं हुआ तो इसका मतलब आपको ऑक्सीजन नहीं मिली, इसीलिए वहाँ पे आपका हेयर फॉल सबसे ज़्यादा और जल्दी स्टार्ट होता है। तो इसीलिए इस वाले पॉइंट को फोकस करो और पाम से आप प्रेस करो। तो यहाँ पे बिल्कुल भी फ्रिक्शन जनरेट नहीं हो रहा, इसमें आप मसाज भी दे रहे हो और बिल्कुल भी फ्रिक्शन भी जनरेट नहीं हो रहा। सो इस तरह से आप कर सकते हो। अगला पॉइंट है आपके बैक में जो नेप एरिया होता है उससे चार उंगली का ऊपर, वहाँ पे आप मसाज कर सकते हो। अगेन अपने पाम से भी कर सकते हो या फिर अगर आपके नेल्स नहीं है तो फिंगर टिप से भी कर सकते हो। बस हल्के हल्के हाथ से एक से दो मिनट हर एक पॉइंट पे आप मसाज दे सकते हो और उसके बाद उसे छोड़ सकते हो ऑयल के साथ अगर आप दे रहे हो, और दो से तीन घंटे या फिर मैक्सिमम ओवरनाइट रखने के बाद नेक्स्ट डे आप शैम्पू कर सकते हो। Now let's move on to point number two. आपने ये वाला जो सेइंग है ये तो हमेशा ही सुना होगा, sharing is caring, but when it comes to hair care essentials and hair care accessories, sharing is not caring. आप अपनी जो भी चीज़ें हैं ना कभी भी शेयर मत किया करो। आई एम नॉट सेइंग कि आपको डैंड्रफ का इशू कहीं से ट्रांसफ़र हो जाएगा, बिकॉज जो हमारी डैंड्रफ होती है वो ट्रांसफरेबल नहीं होती, वो फैलती नहीं है एक से दूसरे को। बट डैंड्रफ के अलावा स्कैल्प के और भी ज़्यादा इश्यूज होते हैं, जैसे कि हेडलाइस की प्रॉब्लम सबसे बड़ी प्रॉब्लम, और दूसरा आपके स्कैल्प में किसी भी तरह का इन्फेक्शन या फिर किसी किसी को रेडनेस होती है या फुंसियाँ होती हैं, इस तरह की प्रॉब्लम होती है। तो इसीलिए कोम्ब और ब्रश जो भी होते हैं वो शेयर मत किया करो, अपने खुद के पर्सनल रखा करो। Don't share even with your family members. और ये मैं पता नहीं कितने सालों से फॉलो कर रही हूँ, मैं शेयर नहीं करती। और अगर आपने गलती से शेयर करना पड़ गया, मान लो आप मना नहीं कर पाए किसी को, तो आप ऐसे कोना ढूंढ लेना कोई और उसे वॉश कर लेना। As we are talking about brushes, now let's move on to point number three. तीसरा पॉइंट ये है कि आप अपने ब्रश को हमेशा क्लीन रखो। So always always clean your brushes. अब ये नहीं कि आप डेली लगे उन्हें घिसने में, इतना टाइम किसी के पास नहीं होता, तो आप वीक में चाहे एक बार या वीक में दो बार कर सकते हो। अब इसको वॉश करने की टेक्निक क्या है, हमारे ब्रश को क्लीन करने के लिए क्या होता है ना, ब्रश में जो ऊपर ऊपर आपके बाल उलझे होते हैं वो तो निकल जाते हैं, बट जो उसके रूट्स में नीचे होते हैं वो निकाल पाना थोड़ा आसान नहीं होता। तो उसकी एक हैक ये है कि आप टूथपिक ले सकते हो, टूथपिक को ना सही सेम एंगल पे रख के आप ऐसे ही बस घिसते रहो घिसते रहो, तो उस केस में जो भी बाल उसके सरफेस पे चिपके थे वो ऊपर आने लगेंगे और उसके बाद फिर अपने हाथ से ही निकाल लो। ये ट्रिक है। और उसको वॉश करने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना, आपको किसी भी जो नॉर्मल बाथरूम वाला मग होता है उसमें पानी डालना है। मैं यहाँ पे शीशे वाला यूज़ कर रही हूँ, सोफिस्टिकेटेड, क्योंकि आपको दिखाना है वीडियो में, इसीलिए। सो आपको क्या करना है, अपना जो भी बाथरूम वाला मग होता है उसमें पानी डालना है, या तो आप लिक्विड सोप यूज़ कर सकते हो या फिर शैम्पू यूज़ कर सकते हो, जो भी आपको सही लगता है अपने ब्रश को वॉश करने के लिए वो आप यूज़ कर सकते हो। वो डाला और उसमें थोड़ा सा झाग निकाला, ऐसे ही जनरेट कर लिया, हाथ ऐसे मूव करके, और उसके बाद आपका जो भी ब्रश है उसमें आप इसे डिप कर लेना। ये एक टेक्निक है। यहाँ पे ध्यान रखना कि ब्रश जो होते हैं ना, कभी कभी उसके कुछ कुछ ब्रिसल्स जो होते हैं ब्रश वाले, वो निकले होते हैं, तो वहाँ पे छेद होता है, तो वहाँ पे पानी चला जाता है। तो वॉश करने के बाद ब्रश को आप उल्टा ही रख लेना, आपका पानी जो है पूरा नीचे सेटल हो जाएगा। ऐसे करते हैं। सो आप इसे या तो वीकली या फिर वीक में दो बार वॉश कर सकते हो और ये बहुत हेल्दी प्रैक्टिस है if you want to maintain a healthy scalp. Since we are talking about healthy scalp, now let's talk about it कि हेल्दी स्कैल्प को मेंटेन किस तरह से कर सकते हैं। क्योंकि अगर आपको Hair Growth का इशू है तो हेल्दी स्कैल्प होना बहुत ज़रूरी है। कई बार क्या होता है, हमारे स्कैल्प में कुछ ऐसे इश्यूज हैं, हम लगे हैं बालों को संवारने में, लेकिन हमारा स्कैल्प जो है उसका भी बहुत अच्छा रोल प्ले होता है, क्योंकि स्कैल्प से ही चीज़ें एब्जॉर्ब होती हैं। सो स्कैल्प हेल्दी मतलब स्कैल्प क्लेंज हो, स्कैल्प के पोर्स क्लेंज होने चाहिए। सो स्कैल्प के पोर्स को क्लेंज रखने के लिए आप कुछ स्कैल्प क्लेंजिंग चीज़ें यूज़ कर सकते हो, जैसे कि aloe vera gel based, hibiscus flower based और या फिर Flaxseeds बेस्ड। ये तीन ऑप्शंस हैं जो कि स्कैल्प क्लेंजिंग एजेंट का भी काम कर सकते हैं। जो जो वीडियोस मैं आपको बताती जा रही हूँ, जितने मेरे न्यू सब्सक्राइबर्स हैं वो जाके इसे चेकआउट कर सकते हैं। स्कैल्प क्लेंजिंग के लिए ये तीन इंग्रेडिएंट्स बहुत अच्छे हैं। हो गया, स्कैल्प के पोर्स हमारे क्लेंज हो गए, बट एब्जॉर्प्शन के लिए हमें कुछ ऐसी हेल्दी चीज़ें चाहिए जो कि हमारे Hair Growth को बहुत अच्छे से बढ़ा सकती हैं। सो, उसके लिए कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि Hair Growth के लिए बहुत अच्छे हैं, जैसे कि एलोवेरा, फेनुग्रीक यानी कि मेथी, Flaxseeds और साथ के साथ Castor Oil. इन सभी के सभी इंग्रेडिएंट्स के बारे में मैंने डेडिकेटेड वीडियोस पहले ही चैनल पे शेयर की हुई हैं। अगर आप चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो आप इन्हें देख सकते हो और अपने हिसाब से चूज कर सकते हो कि मुझे ये सही लग रहा है मैं ये लगाऊंगी, मुझे ये सही लग रहा है या मैं ये लगाऊंगा। अपने हिसाब से आप डिसाइड कर सकते हो, ठीक है। Now coming to tip number six, that is countering the problem in the right order. आपको लगेगा ये तो कुछ ज़्यादा ही टेक्निकल भाषा हो गई। इसका मतलब ये है कि आपकी जो भी प्रॉब्लम है ना उसको एक सही ऑर्डर में आप काउंटर करो। कई बार आप कंफ्यूज होते हो कि मुझे कौन सी रेमेडी चूज करनी चाहिए, बट अपने हेयर इशू के हिसाब से आप चूज कर सकते हो कि आपको कौन सी हेयर रेमेडी फॉलो करनी चाहिए। सो, मैं आपको ऑर्डर बता रही हूँ कि किस ऑर्डर में आपको चीज़ें ठीक करनी चाहिए। मान लो आपको दो से तीन प्रॉब्लम है या किसी को सिर्फ एक इशू है, तो सबसे पहले जिस चीज़ को आपको काउंटर करना चाहिए हेयर इशू में वो है डैंड्रफ, क्योंकि डैंड्रफ का मतलब आपका स्कैल्प क्लेंज नहीं है, स्कैल्प क्लीन नहीं है तो एब्जॉर्प्शन ठीक से नहीं होता। सो पहला है डैंड्रफ। दूसरा आता है हेयर फॉल। हेयर फॉल है तो पहले उसको देखो, बाद में बात करेंगे Hair Growth और इन सब चीज़ों की। तो सेकंड आपका हो गया हेयर फॉल। अगर एक सीजनल हेयर फॉल है जिसके बारे में मैंने चैनल पे बहुत बार बातें की हैं, तो मैं अभी इस वीडियो में नहीं पढ़ रही, नीचे आपको रेफरेंस के लिए एक दो वीडियो मैं दे दूंगी। तो हेयर फॉल आपका अगर परसिस्ट करता है, लंबे टाइम से बस चल ही रहा है, आपको नहीं पता ये क्यों नहीं ठीक हो रहा, तो उस केस में पहले आप हेयर फॉल पे फोकस करो कि वो कैसे ठीक हो, है ना। सो, पहले डैंड्रफ, then hair fall और थर्ड है आपका Hair Growth एंड ब्रेकेज। ये हैंड इन हैंड जा सकता है। साथ के साथ आप हेयर ब्रेकेज और Hair Growth पे फोकस कर सकते हो। सो, इस हिसाब से आप अपनी प्रॉब्लम्स को देख सकते हो। और डैंड्रफ के साथ ही और भी स्कैल्प के इन्फेक्शंस इश्यूज आते हैं। Point number seven is healthy diet. ये तो हमेशा ही रहेगा, ये पहले की वीडियोस में भी था, इस वीडियो में भी होगा, because that is very important.
आप क्या लगाते हो, कैसे लगाते हो, दैट इज़ इंपॉर्टेंट, बट आप क्या खाते हो that is also very important. So आपको डाइट में कुछ कुछ चीज़ें ऐसी ऐड कर लेनी चाहिए जो कि आपके Hair Growth को एक अच्छा सा बूस्ट दे सकती हैं, जैसे कि विटामिन सी, विटामिन ई और उसके साथ साथ प्रोटीन एंड फैटी एसिड्स। ये सारी की सारी चीज़ें आप अपनी डाइट में अगर ऐड करते हो तो इंटरनली भी आपकी बॉडी को वो बूस्ट मिलता है, जिससे कि आपके हेयर फॉलिकल्स अच्छे से आपको Hair Growth दे पाते हैं। डाइट के बारे में मैंने काफ़ी वीडियोज़ में बात की हुई है, एक डेडिकेटेड प्लेलिस्ट भी है जिसमें मैंने इस बारे में बात की है, तो आप वो भी जाके चेकआउट कर सकते हो।
Wish you a very happy birthday Lipi. God bless you.
So ये तो था आज का Hair Growth Tips का वीडियो। आई होप जिन लोगों को हेयर फॉल है, डैंड्रफ है, Hair Growth और या फिर ब्रेकेज इश्यूज है, उन लोगों के लिए ये कुछ इन्फॉर्मेटिव होगा। कुछ भी डाउट है आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे लिख सकते हो, जिससे कि मैं आपको उसमें क्लियर कर दूं कि हाँ इसका ऐसे नहीं करना वैसे करना है। सो आई होप आपको आज का वीडियो लगा है अच्छा। If the answer is yes, इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन पे तो क्लिक करना ही करना। अब मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.